हाई गाइस वेल कम बैट टो टेक विद ब्रकल्प और आज कीस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि 11 अपने वाल आल अपने सुदम और अपने मोबाइल ने पीसी को कनेक्ट कर सकते हैं पी तकि अपने मोबाइल के एप PC पर एकस्स कर सके हैं और PC के आप जो हैं remote control डाले तो यह आ जाएगा आपके सामने तो यह 14 MB का जो application है इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है तो अब यह application इस्टॉल हो चुका है तो अब मैं इसे उपन कर लेता हूँ आप तो यह आगया है यहाँ उसके बाद अब यह आपको कहेगा कि आपको एक plugin की और इसमें जुरूरत है इसके लिए तो यह आपके डिवाइस के लिए कौन सा प्लग-इन चाहिए तो आपको वो इंस्टॉल कर लेना है उसके लिए आपको यह उक्ति पर क्लिक करना है और उसके बाद यह आपको अपने आप यहाँ गूगल प्लेस्टॉर पर ले आएगा तो यह 586 KB का यह plugin हो रहा है तो आपको यह और डाउनलोड करना है इसके साथ है तो अब यह plugin देखिए इस्टॉल हो चुका है तो आप मैं वापस से उपन कर लेता हूं एप को तो अब उसके बाद आपको एप में हां सबसे उपर दिखेगा यह और एड्रेस तो यह वह एड्रेस है जो आपको अपनी PC में डालना है ताकि आप अपने mobile phone को उसमें एक् को मलब जॉइन ना कर पाए तो उसके लिए आप इसको यूज कर सकते हैं उसके बाद यहां पर आप इसे copy करकर किसी को बेज सकते हैं या पर यह सैंड इंविटेशन वाले option से भी आप इसे सैंड कर सकते हैं उसके बाद नेक्स्ट फीचर आपको यहां पर है रिमोट एड् हो तो अभी जैसे मेरे पास जो मेरा एड्रेस है वह मैं यहां पर डाल देता हूं तो मेरा इड्रेस माल दीजिए 800701910 तो मैंने यह डाल दिया है तो उसके बाद अब यहां पर दिखाएगा कि आप किस तरीके से से एक्सेस कर सकते हैं अब यहां पर आगिया कनेक्टिंग क्लीज वेट फॉर्ट रिमोट साइट तो एक्सेप्ट यौर सुष्ट प्रस्ट तो अगर आप इस रिक्वेस्ट कोक्षट नहीं करेंगे तो उसके बाद यह बिल्ब कोई भी डिभाइस आपके डिवाइस को एक्सेस नहीं कर सकता जब तक आप उसे एकसेप्ट ना करें अपनी स्क्रीन पर उब में हान्याव पर accept कर यह तो कि मैंने accept करेंगे चक्णेक्ट आ गया ज़्यां पर देक्ति पाएंगे कि मेरी पी-सी स्क्रीन एक तरीके से मैंने कनेक्ट कर तुर्थ यहां पर अ गया नोक यहां परक्टिंट क्लस इस तरीकником पर इसक्सेश भी कर सकते हैं पी नियाख न रहिए प्रोटना आये या कोई भी दूसरा एप्लिकेशन आप कोई आप खोलना इस को पंदब केवल उस screen को देख ही नहींसे अपने इसाब से उसे लग कर सकते हो आपको इसमें क्या केंगा रहा है तो मैं हीं से अपनी PC स्क्रीन को इस कन्डल इनक्रोड करता है किसे नेक्स्ट मैं आपपो दिखाऊंगा कि किस तरीका से आप अपनी PC को इस पने पी-स पर आप अपने मोबाइल स्क्रीन को कंट्रोल कर पाएंगे, किस तरीक से युद्वार से डाउनलोड करें पी-स पर, यह सब चीज मैं आपको दिखाओँगा, तो अब ले चलता हूँ आप लोगों तो उसके लिए हमें सबसे पहले जाना पड़ेगा अपने ब्राउजर पर और वहां पर हम डालेंगे हैं आप अनीडेस्क रिमोट कंट्रोल एप फॉर विंडोज और इतना ही डालते हैं आपके पास विंडोज का जो भी मतलब वेबसाइट होगी उसकी वह आ जाएगी तो ज जाकर भी डाउनलोड कर सकते हैं मैं इसी चीज तो अब यह वेबसाइट उपर हो रही है तो अब यहां पर आपको उप्श्व लेगा डाउनलोड नाओ तो आपको इस पर क्लेक कर देना है और यह फिर डाउनलोड होने लगगा आपके विंडोज में तो यह मैंने इपने PC कि मैं पहले चीज डाउनलोड कर रखा है तो आप मैं इसे ओपन कर लेता हूं तो आप देख सकते हैं कि यह डाउनलोड होने के बाद किस तरीका का आपके पास इंटरफेस आएगा तो यहां पर आपको दिखाई दिगा है और कॉप्शन दिस टेस्क का तो इसमें आपको व करना चाते हो जो भी अंड्रोइट का स्मार्ट पून है तो अब आपको एक्सेप्ट कर लेनी है रिक्वेस्ट जो आईगी अपकी रिवाइस पर और एक्सेप्ट करने के बाद यह करेक्ट हो जाएगा तो मैं आपर एक्सेप्ट कर देता हूं पने मोबाइल से तो यह देखिए एक्सेप्ट करने के बाद यहां पर आगया कनेक्टेट और अब यह मेरी मोबाइल की स्क्रीन जो यहां पर शो होने लगी है तो अब मैं इसे एक्सेस कर सकता हूं तो उसके लिए आप मैं आपको दिखाता हूं कि यह इसमें सारी फंक्शनिंग चलेगी ज यहां से लिए आउड डिस्प्लेय और अडर आपश को तो यह औन हो जाएगी अपना पी यहां से तो यह सब मैं अपने पीची की स्वीग्रहूं तो मैं आपको दिखा रहा हूं कि किस तरी के वरक करता है तो यह मेलब कोई भी फेक नहीं है कि आपका यह वरक नहीं करेगा यहांने पहले यह भी दिखाया तक पीसी किस तरीके से ह्ला आप में पूरा तो इसी तरीके सिर्फ अपर आपके पास एक करसर आ गया है और इसके बादर से आप वर्क कर पाएंगे इस पर उपर यहां पर इसमें बहुत सारे options शो हो रहे हैं जैसे कि यह keyboard control तो यहां से भी आप अपने device को access कर सकते हैं यहां पर आप अपने device कर सकते हैं जैसे कि volume up करना यह सब feature तो यह सब आप इसमें access कर सकते हैं power of पर देना इसे तो मलब power of से इसका मतलब होता है कि आप connection lost हो जाएगा आपके यहां पर तो यह फिर access नहीं कर सकते हैं तो इस तरीके से यह सारी features आप यहां से भी access कर सकते हैं उसके अलावा मैं आप लोगों को एक बात और बता देता हूं कि कि किसी भी android go phones में काम नहीं करेगा क्योंकि वहा से display over other apps यह बंद हो चुका है तो इसलिए वहां पर काम नहीं करेगा साथ ही साथ कोई भी 2GB RAM से कम के smart phones हैं तो उन पर भी काम नहीं करेगा यह के वर 2GB 3GB या 3GB से इतने भी उपर के smart phones में काम करेगा तो आप देख पाएंगे कि मैंने यहां पर google app खोला तो यह भी यहां पर open हो गया है तो अभी तक जो आप यूज कर रहेते हो एक demo mode था अब आप यहां पर देख पाएंगे कि यह आ गया है कि welcome to any desk 6.1 तो इस तरी के आप यह से download भी कर सकते हैं इसके full mode को तो हाँ आप और easily से access कर सकते हैं उसके लब आपको यहां पर recording करने का भी option मिल जाएगा इकान मिलेगा जिसकी मदgt से आप इसमें और भी windows add कर सकते हैं इस witches की browser में Tab Add करते हैं इसी तरीके से यहां पर और भी session कर सकते हैं जिसमें आप और य अप्लिकेशन डाएगा हैं आपको Windows और Android जोना ही अप्लिकेशन के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे और अगर आप लोगों को वीडियो को संदाइए तो इसे लाइक के पे शेयर कर दें और साथ साथ में जाने को सब्सक्राइब कर दें